नमस्कार दोस्तो आज किस वीडियो में हम डिसकस करेंगे HPTAT JVT के point of view से कुछ important questions जो mainly psychology के questions होंगे तो यह friends जितने भी questions आज हम discuss करेंगे psychology के यह previous HPTAT के exam में यह questions पूछे गए थे और इन questions के मैं आपको जितने भी answer बताऊँगा वो final answer की के according ही बताऊँगा तो final answer की के according ही आपको इन questions के मैं आपको अंसर बताऊँगा तो आपने इन questions के short form में नोर्स जुरूर रूब ना लेने हैं क्योंकि आपको revision के time काफी helpful साबित होंगे तो friends आपको पता हुआ कि आपको JVT TAT में 30 questions जो है total वो psychology के पूछे जाएंगे ये questions आपको HP TAT arts, medical, non-medical, Punjabi उड़्दू, सास्त्री और LTT TAT में भी ये questions आपको काफी helpful साबित होंगे तो friends वीडियो पे आपने end तक बने रहना है अगर आप चैनले पे पहली बार visit कर रहे हो तो चैनले को subscribe कर दें तो friends अगर आप HP TAT की आप त्यारी कर रहे हो तो इसके लिए मैंने एक अलग से playlist नाई है जिसका link मैंने description box में दे दिया है आप आहां पर जाकर वीडियोस देख सकते हो तो friends वीडियो को शुरू करते हैं पहला प्रशन है कि शिक्षारती अधिगम की प्रक्रियां वा सीखने की परिस्थितियां मुख्या पहलू है तो ये किसकी मुख्या पहलू है वाके option number D है शिक्षा मनो विग्यान का education psychology जो है इस question का right answer है शिक्षारती अधिगम की प्रक्रियां वा सीखने की परिस्थितियां मुख्या पहलू है ये शिक्षा मनो विग्यान की सी education psychology ली तो option number D जो है इस question का correct answer है question number second पे चलते है question number second में बोला गया है कि preyog dash के friction की एक विदी है experiment is a method of testing तो preyog dash के friction की एक विदी है ये किसकी विदी है इस question का जो right answer है option number B है hypothesis जो है इस question का right answer है preyog जो है परिकलपना के friction की एक विदी है तो friends मैं आपको बार बार बोर रहा हूँ कि इन questions के आपने short form में notes जरूर बना लेने हैं क्योंकि मैं जितने भी answer बता रहा हूँ वो final answer की के according ही बता रहा हूँ जो HP Boss धरमशाला ने जारी की थी next question पे चलते है question number 3 में बोला गया कि मौके पर घट रहे बेवारों को उसी क्रम में लिखना dash कहलता है काफी important question to write on the behaviors that happen on the spot in that order is called तो मौके पर घट रहे बेवारों को उसी क्रम में लिखना क्या कहलता है question number 3 का जो right answer है वो आपका option number C है विबरनात्मक कताईं उन्हें कहते हैं narratives कहते हैं option number C जो है इस question का right answer है मौके पर घट रहे बेवारों को उसी क्रम में लिखना क्या कहलता है ये विबरनात्मक कताईं कहते हैं option number C जो है development is a continuous process option B इस question का correct answer है question number 5 पे चलते है gene PRJ का बाल विकास का सिधांत किस विकास पर अधारित है on which development is gene PRJ theory of child development based तो gene PRJ का बाल विकास का सिधांत जो है वो किस विकास पर अधारित है question number 5 का जो right answer है वो आपका option number V है ये संग्यानात्मक विकास पर अधारित है cognitive development जो है इस question का right answer है जीन प्याजे का जो बाल विगास का सिधात है वो आपका cognitive development पर अधारित है Question number 6 पे चलते हैं Question number 6 में बोला गया है कि एक शिक्षी का अपने शिक्षार्थियों के लिए विविन अधिगम शैलियों को दियान में रखते हुए विविन प्रकार के कारियों का उप्योग करती है बेप्रभावित है ये काफी important question है A teacher makes use of a variety of tasks to cater to the different learning styles at her learners she is influenced by Question number 6 का जो राइटन्स रहाँ आपका option number A है वे गार्डनर के बहुबदी सिधान से इससे गार्डनर मल्टीपल intelligence थेओरी से वो प्रकार के कारियों का प्योग करती है तो बेप्रभावित किसे है वे गार्डनर के बहुबदी सिधान से वो प्रभावित है तो option A है इस question का राइटन्स रहाँ आपसे ये भी पूछ सकते है कि multiple intelligence theory जो है वो किसे नहीं दी थी वो हवाड गार्डनर ने दी थी option number A इस question का राइटन्स रहा question number 7 पे चलते है question number 7 में बोला गया है कि भारत में प्रत्म मनो बिग्यान की प्रियोग शाला कब स्थापित हुई थी when was the first psychological lab established in India तो भारत में प्रत्म मनो बिग्यान की जो प्रियोग शाला थी question number 8 पे चलते है मानो समाजिक विकास का सिधान ते किस नहीं दिया who gave the theory of psychological development ये भी काफ़ी important question है psychological development की जो थियोरी थी वो किस नहीं दी थी question number 8 का जो राइटन्स रहा option number C है ericson जो है इस question का राइटन्स रहा मानो समाजिक विकास का सिधान तो जो था question number 9 पे चलते हैं कौन सा व्यक्तितव friction नहीं है which is note a personality test तो कौन सा personality test नहीं है question number 9 को जो राइटन्स रहा option number D है बीने साइमन स्केल जो है वो आपका व्यक्तितव friction नहीं है option D इस question का राइटन्स रहा question number 10 पे चलते हैं जब दो विरोधी प्रेणाएं एक समय में एक समय में उत्पन हो जाएं तथा एक समय में ही उसकी संतुस्ति चाहें तो उसे डैस कहेंगे उसे क्या कहेंगे ये question भी question भी काफी important है when two opposing motivation arise at the same time and want their satisfaction at the same time is cold तो उसे क्या कहते हैं question number 10 का जो राइट अंसर है आपका option number B है उसे द्वन्द कहेंगे conflict कहेंगे जब दो विरोधी प्रेणाएं एक समय में उत्पन हो जाएं तो एकी समय में उसकी संतुस्ति चाहें तूसे द्वन्द कहेंगे question number 11 पे चलते हैं question number 12 पे चलते हैं वाले का विकास अनुबाशिक्ता वाडैस की अनुबाशिक्ता वाले का विकास अनुबाशिक्ता वा question number 13 पे चलते हैं question number 13 भी काफी important question है इसमें बोला गया कि किंडर गाटन विदी का प्रदीपाद ने किस ने किया था question number 13 का जो कुरेक्टन सरह वाका option number A है फ्रेडविक फ्रोविल जो है इस question का राइटन सरह है kindergarten विदी का प्रदीपाद ने था वो फ्रोविल ने किया था question number 14 पे चलते हैं बुद्धी वास रिजनात्मक्ता में किस प्रकार का संबंद पाया जाता है what is the relationship between the intelligence and creativity तो question number 14 को जो करेक्टन सरह वाका option number C है धनात्मक जो है positive इस question का राइटन सरह है बुद्धी वास रिजनात्मक्ता में धनात्मक्ता में कि पोस्टी प्रकार का संबंद पाया जाता है question number 15 पे चलते हैं सीखने की समगरी के रूप में निरत्तक शब्दों का प्रियोग किस मनोबेगा निकने किया है which is psychologist used nonsense syllabus as a learning material question number 15 पे चलते हैं according to the fried ये डीज बेस्ट उन डाइस प्रिंसिबल तो ये किस प्रिंसिबल पे बेस्ट है question number 16 पे चलते हैं question number 17 पे चलते है प्रोग्रेसिव मैट्रिस प्रिक्शन किस मनोबेग्यानिक ने विक्सित किया है तो question number 8 पे चलते हैं question number 19 पे चलते हैं अधीगम ब्यवार में प्रिवर्तन को कहते हैं question number 20 पे चलते हैं उपलबदी संबंद शक्ती डैस प्रकार का अभी प्रियरिक है तो achievement relationship power and power are dash kind of motives question number 20 का जो correct answer है वो आपका option number D है psychological जो है मनोबेग्यानिक जो है इस question का right answer है उपलबदी संबंद शक्ती डैस जो है वो मनोबेग्यानिक प्रकार काई अभी प्रियरिक है question number 21 पे चलते हैं मैसलो की अभी प्रियरिना सिधान्थ को dash का सिधान्थ भी कह जाता है मैसलो theory of motivation is also known as मैसलो की अभी प्रियरिना सिधान्थ को और किस सिधान्थ कोन सा सिधान्थ भी कहा जाता है question number 21 का जो right answer है वाक option number B है अब शक्ताओं का सिधान्थ भी कहते हैं theory of needs भी कहते है question number 22 पे चलते है शिक्षा का अती महतुपूर्ण देश्या क्या है the most important objective of education is तो main objective क्या है इसका question number 22 का जो correct answer है question number D है सर्वांगिन विकास जो है all around development जो है वो इस question का right answer है ये शिक्षा का अती महतुपूर्ण देश्या है question number 30 पे चलते है भाटिया वैटरी का प्रियोग किसे friction हित्तू किया जाता है भाटिया वैटरी is used for which test question number 30 का जो correct answer है वो आपका option number A है बुद्धी जो है इस question का right answer है भाटिया वैटरी का जो friction जो है वो आपका intelligence के friction हित्तू किया जाता है question number 24 पे चलते है अब धान एक dash प्रक्रिया है attention is a dash process attention कौन सी process है question number 24 का जो right answer है वो आपका option number C है चैने नात्मक जो है selective जो है इस question का right answer है attention is a selective process which one of the following is the primary agency of a socialization तो कौन सा निमन लेखित में से कौन सी समाजी करने की एक प्रमुक संस्ता है तो परिवार जो है family जो है इस question का right answer है परिवार जो है वो समाजी करने की एक प्रमुक संस्ता है question number 26 में बोला गया कि प्रतिवाशाली विद्यार्थी का प्रतिवाशाली विद्यार्थी का गोण होता है that rates of gifted students तो question number 26 का जो correct answer है वो आपका option number question number 26 में जो बोला गया है कि प्रतिवाशाली विद्यार्थी का गोण क्या होता है question number 26 का जो right answer है वो आपका option number D है उपरोक्त सभी जो है इस question का right answer है प्रतिवाशाली विद्यार्थि मगोन क्या होता है वो सुमानिय बुद्धी का अधिक प्रियों करते हैं विश्य वस्तु को समझने में विश्वास रखते हैं और मौलिक चिंतन करने की प्रवरती होती है तो option D is question का right answer है question number 27 पर चलते हैं विश्वास रखते हैं कौन सा मुल्यांकन साथ तैवं व्यापक मुल्यांकन में आता है which of the following evaluation comes in the continuous and comprehensive evaluation question number 27 का जो correct answer है वावक option number B है दोनो रचनातमक आकलन तथा योगातमक आकलन option D is question का correct answer है बोथ formative assessment and summative assessment जो है इस question का right answer है रचनातमक आकलन और योगातमक आकलन जो है वो मुल्यांकन साथत अबम व्यापक मुल्यांकन में आते हैं option D is question का correct answer है तो friends मैं आपको बार बार बोर रहा हूं कि इन questions के आपने short forming notes जरूर बना लेने है या आपको revision के time कापी helpful पुल्स सावित होंगे और in questions के मैं आपको यतने भी answer बता रहा हूं वो final answer के according ही बता रहा हूं friends अगले question में बोला गया कि 16 वर्ष का 16 वर्ष का एक बच्चा बुद्धी लबदी प्रिक्षन में 75 IQ प्राप्त करता है उसकी मानसी का यू क्या होगी a child of 16 scores in IQ test his mental age will be dash years तो 75 वो IQ प्राप्त करता है तो उसकी मानसी का यू क्या होगी question number 18 का जो राइट answer है वो आपका option number C है 12 वर्ष से जो है इस question का राइट answer है option disease question का राइट answer है question number 29 पे बोला गया कि प्याज जे की कौन सी वस्ता का संबंद अमूरत अबंतार की चिंतन से है प्याज जे which stage is related abstract and logical thinking तो question number 29 का जो correct answer है वो आपका option number C है और पचारी के संक्रियातम का वस्ता जो है इस वीडियो को लास्ट कुशन है बाल के अंदर इस शिक्षा का समर्तन ने में लेक्ति में से किस विचार के द्वारा किया गया था child center education was advocated by which of the following thinkers तो इस question का जो correct answer है question number 30 का option number D जो है इस question का correct answer है तो फ्रेंट्स आज की वीडियो में वस इतना ही आज हमने एच्पी टेट जीपटी के point of view से कुछ important question discuss किये जो mainly psychology के questions है और यह previous एच्पी टेट के exam में यह questions बूशे गे थे तो फ्रेंट्स इन questions के मैंने आपको जितने भी answer बताए वो final answer के according ही बताए तो आपने इन questions के short form and notes जरूर ना लेने हैं तो फ्रेंट्स I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को like, share and comment जरूर कर दें तो आज की वीडियो हैं वस इतना ही तो thank you friends अगर आप HP TAT की त्यारी कर रहे हो अगर आप तो इसके लिए मैंने एक अलग से playlist ना आई है जिसका link मैंने description box में दे दिया है आप वहाँ पर जाकर वीडियो देख सकते हो तो आज की वीडियो हैं वस इतना ही तो thank you friends